नमस्कार, मैं Avinash Ranjan Gupta आप सभी का अपने चैनल पर हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। आज मैं आपको एक कविता से रूबरू करवाना चाहता हूँ। उस कविता का शीर्षक है Maine Apna Hi Sanhaar Kiya। संहार किया मतलब कंप्लीटली डिस्ट्रक्शन। जी हाँ, मैंने अपना ही संहार किया। ये कुछ ऐसे अनुभवों के आधार पर लिखी गई है जो हर एक आदमी अपने जीवन में कभी न कभी महसूस करता है और ये तिक्त अनुभव किसी के जीवन में ना आए, इस उद्देश्य से इस कविता को लिखा गया है। आप इस कविता को जरूर सुनिए ताकि आप अपने जीवन में मेरे जैसा तिक्त अनुभव अनुभव ना करें। मैंने अपना ही संहार किया। दिल की सुनी दिमाग से पहले, यही उम्र है मस्ती कर ले, मादकता की अंगड़ाई लेकर मैंने व्यसन से प्यार किया। मैंने अपना संहार किया, हाँ मैंने अपना ही संहार किया। अच्छे पथ को कष्टमय जानकर, शॉर्टकट को सफलता मानकर, होकर आलस्य के वशीभूत क्षणिक सुख स्वीकार किया। मैंने अपना संहार किया, हाँ मैंने अपना ही संहार किया। कर्मों का था ध्यान मुझे, निज नाश का ज्ञान मुझे, सोचा कल से छोड़ ही दूँगा, उद्यम से नाता जोड़ ही लूँगा, लेकिन कल फिर एक बार किया। मैंने अपना संहार किया, हाँ मैंने अपना ही संहार किया। आज स्थिति ऐसी है कि रोता हूँ पछताता हूँ, अपनी विफलता की कहानी कविता से बतलाता हूँ कि कैसे मैंने कुठार लेकर अपने ही पग पर वार किया। मैंने अपना संहार किया, हाँ मैंने अपना ही संहार किया। अगर हम लोग इस कविता के सार की बात करें तो हम लोग देखेंगे कि अगर आप अभी युवावस्था में हैं, ये कविता जो है मुख्य रूप से मेरे छात्रों के लिए समर्पित है कि अगर आप अभी छात्र जीवन में हैं, किशोरावस्था में हैं, युवावस्था में हैं, तो स्थिति ऐसी आती है कि आप लोग दिमाग से पहले दिल की सुन लेते हैं और कहते हैं अरे यही तो उम्र है, मस्ती कर ले। और इस मस्ती करने के चक्कर में आप अपना कीमती समय जो आपके भविष्य को उज्जवल बनाने के लिए काम आ सकता था, उसे मादकता में, नशे में, व्यसन, बुरी आदतों में बर्बाद कर देते हैं। और जब समय बीत जाता है तब आपको लगता है कि मैंने अपना संहार किया, अर्थात मैंने अपना डिस्ट्रक्शन किया। और इस बात को पुष्ट करने के लिए आप पुनः यही वाक्य कहते हैं, हाँ मैंने अपना ही संहार किया। अच्छे पथ को कष्टमय जानकर, बात ये होती है कि सफलता जो है वो समय मांगती है, डेडिकेशन मांगती है। आप लोगों ने सुना होगा, Rome was not built in a day.
रोम एक दिन में नहीं बना, एक लंबा समय चाहिए। आप एल के जी से लेकर टेंथ, फिर प्लस टू, फिर ग्रेजुएशन या कुछ और, 18-20 साल की पढ़ाई के बाद जाकर कहीं आपका करियर निर्माण होता है। और अच्छे पथ को कष्टमयी जानकर, और ये पथ तो है वो अच्छा है लेकिन टाइम टेकिंग है, आप इसे कष्टमयी जानकर शॉर्टकट को सफलता मान लेते हैं कि हाँ शॉर्टकट से सफलता मिल जाती है। होकर आलस्य के वशीभूत, आलस्य आपका परम शत्रु है, आलस्य के वशीभूत क्षणिक सुख स्वीकार किया। जी हाँ, क्षणिक सुख स्वीकार किया, Maine Apna Hi Sanhaar किया। हाँ, मैंने अपना ही संहार किया। कर्मों का था ध्यान मुझे, निज नाश का ज्ञान मुझे। देखिए, आप जो कर्म कर रहे थे इस बात का तो अंदाजा आपको लग चुका था कि ये जो मैं कर रहा हूँ वो गलत कर रहा हूँ, और आपको ये भी पता था कि ऐसा करने से मेरा नाश होगा, मुझे हानि होगी, और आपने ये जरूर संकल्प लिया होगा कि हाँ अब कल से मैं ये सब छोड़ दूंगा, लेकिन कल से आपने सोचा था कि मैं उद्यम से भी नाता जोड़ लूंगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। आपने कल फिर एक बार ऐसा ही किया और फिर उस दिन एक फिर डिटर्मिनेशन लिया कि मैं अगले दिन से करूंगा, सोमवार से करूंगा, एंड ट्रस्ट मी वो सोमवार कभी नहीं आया होगा। और इस तरीके से आपने अपना संहार किया और अपने बातों को पुष्ट करने के लिए आप पुनः कहेंगे, हाँ मैंने अपना ही संहार किया। आज स्थिति ऐसी है कि रोता हूँ पछताता हूँ। आप देखिए, मैं एक प्राइवेट स्कूल में एक टीचर हूँ। प्राइवेट स्कूलों की स्थिति आपको बहुत अच्छे से पता है। अगर मैं अच्छे से पढ़ा होता तो कम से कम टीचिंग लाइन तो मेरी प्रीफर्ड लाइन है, मैं शायद कॉलेज में लेक्चरर, प्रोफेसर, रीडर कुछ भी हो सकता था, लेकिन शायद मेरी पढ़ाई लिखाई कहीं कम हुई, उतनी अच्छे तरीके से नहीं हुई कि आज मैं प्राइवेट स्कूल में एक टीचर हूँ। आज स्थिति ऐसी है कि रोता हूँ पछताता हूँ, अपनी विफलता की कहानी कविता से बतलाता हूँ कि कैसे मैंने कुठार लेकर, कुठार अर्थात कुल्हाड़ी लेकर अपने ही पैरों पर वार किया, मैंने अपना संहार किया। हाँ, मैंने अपना ही संहार किया। मेरे छात्रों, आपके साथ ऐसी कोई भी स्थिति ना आए। आपके पास समय है, मस्त से पढ़िए, एक अच्छी पोजीशन ग्रैब कीजिए और जीवन में सफल होइए। अभी की मेहनत आगे का आराम, और अभी का आराम जीवन भर की मेहनत। स्थिति आपके सामने है, आप जैसा एक्ट करना चाहें कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको मेरी ये कविता जरूर ज्ञानवर्धक लगी होगी। हम पुनः मिलेंगे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।